हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है एवरीथिंग Homemade पे। मैं हूँ श्वेता।
बालों के झड़ने की समस्या से आप परेशान हो तो ये वीडियो आपके लिए है। बिल्कुल रामबाण उपाय लेके आई हूँ और बिल्कुल हवाबाजी नहीं है ये। एक दिन में 99% की गारंटी दे रही हूँ मैं। एक दिन में आपके बाल झड़ना बंद हो जाएँगे। और मुझे लगता है ये यूट्यूब की पहली वीडियो होगी जो कि एकदम रियल एंड ट्रू एक्सपीरियंस पे आधारित है। और मैं यहाँ पे बिल्कुल भी झूठ नहीं बोल रही हूँ, ये मेरा खुद का आजमाया हुआ टिप्स एंड ट्रिक्स है। मेरे भी बाल बहुत ज़्यादा झड़ रहे थे कुछ टाइम पहले और ये मेरे एक्सपीरियंस्ड टिप्स हैं, तो मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी, इसलिए आप पूरा वीडियो देखिएगा। इसमें से एक जो है वो रामबाण उपाय है जो रातों रात बाल का झड़ना बंद कर देता है, तो वो भी मैं इस वीडियो में ही बताऊँगी, तो पूरा वीडियो देखिएगा। तो कुछ कारण होते हैं जिनकी वजह से बाल झड़ना स्टार्ट हो जाता है, तो वो कारणों के बारे में पहले जान लेते हैं, फिर हम टिप्स जानेंगे। सबसे पहला कारण है पीसीओएस। आज के समय में महिलाओं में सबसे अधिक होने वाली समस्याओं में से एक है ये। इससे पीड़ित महिलाओं में पुरुष हार्मोन यानी एंड्रोजन का स्तर अधिक बढ़ने लगता है और महिला हार्मोन यानी प्रोजेस्ट्रॉन की कमी होने लगती है। सेकंड कारण जो है ये है गर्भावस्था। डिलीवरी के बाद हमारे बाल बहुत तेज़ी से झड़ते हैं, जिनमें से एक मैं हूँ। मेरी रिसेंटली डिलीवरी हुई है और मुझे बहुत दिक्कत हो रही थी, मेरे बाल लग रहे थे कि गंजी हो जाऊँगी मैं। तो आ, कुछ लोग मिथ फैला के रखे हैं कि डिलीवरी के बाद क्या होता है कि बच्चा जब बोलना स्टार्ट करता है तो आपके बाल झड़ेंगे, फिर कुछ टाइम बाद बंद हो जाएँगे। नहीं जी, बिल्कुल आप ये टिप्स ट्राई करिए, वरना गंजे हो जाओगे, फिर बाल उगेंगे ही नहीं। पहली रेमेडी है रोज़मेरी ऑयल। इसकी कुछ बूंदें आपको अपने शैम्पू में मिक्स करके और अपने बालों में लगानी है, यानी कि वन टू टू ड्रॉप्स आपको अपने शैम्पू में मिक्स करना है और बालों में लगा लेना है, या फिर आप चंपी वाले तेल में भी one to two drops mix करके और लगा सकते हो, बहुत ही सूदिंग देता है। और रोज़मेरी के बीजों का तेल बालों के रोमों को उत्तेजित करता है और ब्लड सर्कुलेशन को बढ़ावा देता है, जिससे बाल झड़ने की परेशानी कम हो जाती है। इसमें एंटीऑक्सीडेंट और सूजन रोधी गुण पाए जाते हैं जो संक्रमण से लड़कर स्कैल्प के स्वास्थ्य को सुधार देते हैं। इसी तरह से आपके बाल झड़ने भी कम हो जाते हैं। सेकेंड रेमेडी है कद्दू के बीज का तेल। कद्दू के बीज के तेल को लेकर पोषण विशेषज्ञ बताते हैं कि ये तेल डीएसटी को रोकता है, जो पीसीओएस में बालों के झड़ने से जुड़ा एक हार्मोन है। साथ ही इसमें आवश्यक फैटी एसिड और पोषक तत्व होते हैं जो बालों के रोम को पोषण देते हैं और बालों के विकास को बढ़ावा देते हैं। इस तरह ये तेल भी आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद हो सकता है। तो ये जो दोनों तेल हैं इनको मिक्स करके भी आप इस्तेमाल कर सकते हो, आप चाहो तो सेपरेट सेपरेट भी इस्तेमाल कर सकते हो। ये थर्ड वाला जो टिप है ना, ये मेरा रामबाण उपाय है और हंड्रेड परसेंट वर्क करता है। रातों रात आपका बाल झड़ना बंद हो जाएगा। आपको प्याज का जूस निकालना है, आप जूसर है जूसर में निकाल लो, बट सबसे अच्छा रहेगा आप ग्राइंड कर लो प्याज को और छन्नी की सहायता से छान के बहुत ही प्यारा सा जूस निकल जाता है। और उसका इस्तेमाल अपने बालों में बढ़िया से मिक्स कर लीजिए, जूस को तेल की तरह मिक्स कर लीजिए, पूरा एकदम चंपी कर लीजिए और 35 मिनट आपको रखना है अपने बालों में और उसके बाद आपको अपने बालों को शैम्पू कर लेना है।
आपको रिसेंटली फ़र्क दिखाई देगा गाइस। ये मेरा रामबाण उपाय है और ज़रूर ट्राई करिएगा, कमेंट करके बताइएगा ज़रूर। अब देखिए ये सारे टिप्स थे, आप इन्हें फॉलो करिएगा ही, लेकिन साथ ही साथ आपको डिप्रेशन ज़्यादा नहीं लेना है, तनाव ज़्यादा नहीं लेना है, फास्ट फूड नहीं खाना चाहिए, इससे भी बाल झड़ते हैं। आपको हेल्दी डाइट फॉलो करना चाहिए, क्योंकि हेल्दी डाइट जो होता है ना, ये बढ़िया होता है हमारे स्वास्थ्य के लिए। स्वस्थ आहार आपके बालों को मजबूत और चमकदार बनाए रखने में मदद कर सकता है। आप जो खाते हैं वह आपके बालों को झड़ने से भी बचा सकता है। यदि आपके भोजन में कुछ पोषक तत्व नहीं मिल रहे हैं तो आप अपने बालों पर इसका इस प्रभाव देख सकते हैं, बाल फटाफट झड़ने स्टार्ट हो जाएँगे। अब आपको लेना ये है कि खूब पानी पीना है। नट्स और सीड में zinc, omega three fatty acid, selenium, vitamin E आदि जैसे पोषक तत्व मौजूद होते हैं जो बालों को मजबूत और उनका झड़ना कम करते हैं। तो आपको हरी सब्जियां लेनी है, स्प्राउट्स लेना है, यानी अंकुरित अनाज का ज़्यादा से ज़्यादा सेवन करना है, पानी पीना है। तो इन सब चीज़ों से आपको बहुत ही फ़ायदा देखने को मिलेगा और आपके बाल झड़ना बंद हो जाएंगे। बट ये जो मैंने जितने भी टिप्स बताए ना, रेमेडीज़, इन्हें ज़रूर ट्राई करिएगा। और इसमें से जो मैंने रामबाण उपाय प्याज का जूस वाला बताया ना, इसे ट्राई करके मुझे ज़रूर बताइएगा, क्योंकि मेरे बाल तो बहुत झड़ रहे थे, मतलब समझ लीजिए गुच्छे में निकल रहे थे, एकदम जड़ों से बाल निकल रहे थे मेरे, और सब लोग ऐसा कह रहे थे कि बच्चा हुआ है इसलिए ऐसा हो रहा है। तो प्याज का जूस तो मेरे लिए एकदम रामबाण था, तो आप भी ट्राई करिएगा। और मैं ये नहीं कहती हूँ कि आपके बाल एकदम सिल्की स्मूथ शाइनी हो जाएंगे, बट हाँ आपके बाल हेल्दी हो जाएंगे और झड़ना बंद हो जाएंगे। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में ऐसी बहुत ही बेहतर।